हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Redmi 10K Game Turbo के बारे में बताऊंगा इसकी जो Gaming वीडियो थी, वीजिये मैं टेस्ट की वो मैंने नहीं बनाई है क्योंकि इस फोन में Gyroscope Sensor नहीं मिलता है Without Gyroscope के मुझे Gameplay करना नहीं आता है बट जो गेम टर्बो है इसमें आपको बहुत सारे अमेजिंग गेमिंग फ्यूचर्स मिलते हैं जो आपको वीडियो के आगे में पता चल जाएगा तो चली दल चली वीडियो को शुरू करते हैं का कि अburg को सबसे पहले डिंग पर आपको शब्संपर मिलता है डिंगा अब करीजों कर्ते राटाल को स्थाब्स सास्पर है तो यहां पर यहां पर मिलता है आप सेटिंकस पर टाप करूब आपको स्क्रों करते हैं प tast सर 사랑 कर से गेम टर्बो में तो उपर आप दिखिए प्लस का आपको option मिलेगा इस पर आप किलिक कर लेजिए तो यहां पर जितने भी आप application दिख रहे हैं इसमें से अगर कोई games है तो आप इसे enable करके गेम टर्बो में कर सकते हैं फिर आपको उसी के right settings को option मिलेगा जहां पर आपको सारे settings दिखाए देगे अगर आपको गेम टर्बो यूज करना है तो सबस्पहले आपको इसे enable करना होगा उसी के नीचे आपको in-game shortcuts content recommendation and remove added games from home screen उसी के नीचे install games home page orientation home screen shortcut यह सभी सारे जितने भी option से आप इनेबल और disable कर सकते हैं फिर आपको नीचे performance mode में four options मिलते हैं फिर्स्ट है performance optimization priority mode memory exception and my wi-fi speed boost को भी option मिल जाता है game dnt में आपको दो option मिलते है enhanced experience restrict buttons and gestures enhanced experience में आपको चार options मिलते हैं turn off auto brightness reading mode जो भी आपको enable or disable करना जस्ट आप ऐसे कर सकते हैं तो यहां पर मैंने battlegrounds mobile India game को open कर लिया है अब मैं आपको सारे गेम टर्बों के features बताऊंगा सबसे पहले गेम टर्बों को on करने के लिए जस्ट आपको लैपसेट से राइट में कर सकते हैं example के लिए मैं यहां पर play store पर क्लिक करूंगा तो एक छोड़ा सा multi window open हो जाएगा कुछ इस तरह से आप इसे move भी कर सकते हैं यहां पर आप गेम भी खेल सकते हैं इस applications को आप यूज भी कर सकते हैं राइट सेट में आपको सारे गेम टर्बों के options मिलते हैं उपर अगर आप देखोगे तो gpu cpu and fps शो करेगा उसी के राइट सेट में gaming mode है जो बैलेंस पर जैसे मैं इस पर बैलेंस पर क्लिक करूंगा दो ऑप्शन हैं balanced and performance अगर आप सिर्व गेमिंग पर फोकस करना चाहते हो तो आप पर्फोर्मेंस यूज कर सकते हैं अगर आप नॉर्मल गेम प्ले करना चाहते हो तो आप बैलेंस पर रखकर खेल सकते हैं और नीचे के options में फर्स्ट वाला है clear memory then second है do not disturb को option जस्ट आप इस पर टैप करके से यूज कर सकते हैं थर्ड वाला है screenshot अगर आपको gameplay का screenshot लेना है या कोई भी screenshot जस्ट आप करके screenshot ले सकते हैं and important feature आपको record screen का option मिलता है अगर आप gameplay record कर रहे हो या कुछ भी gaming का आप record करना चाहते हो तो आप जस्ट आप करके record कर सकते हैं नीचे चेंज करने का Wi-Fi का option यह भी आपको राइट में कास्ट screen का है अगर आप laptop टी में आपका mobile का screen कास्ट करना चाहते हो तो आप tap करके कास्ट कर सकते हैं उसी के right में आपको turn off screen का option है जिस पे आप click करके screen turn off कर सकते हैं आपको brightness option मिलता है जहां पर राइट में आप देखोगे तो आप इसे brightness को control कर सकते हैं नीचे settings का option और सबसे important option यह है voice changer का इस phone में आपको voice changer का भी option मिलता है तो under 10,000 आपको यहां पे voice changer भी इस phone में provide किया गया है जैसे मैं voice changer पे click करूँगा तो आपको यहां पर five types की different voice options मिलते हैं पस्ट है girl, second है woman, third है cartoon, fourth है robot and fifth है man अगर आप बीजे में जिसे games खेलते हो तो आप just click करके कोई भी आवाज में different आवाज में बात कर सकते हैं and साथी में आपको timer का भी option game turbo में मिल जाता है तो यह थे सारे game turbo के features जो आपको Redmi 10 में देखने को मिलेगे सबसे important और अच्छा future है voice changer का अगर आप game खेलते हो तो यह सारे features को जरूर try करना अगर आपको मेरे ये वीडियो पसना आती है तो like जरूर कीजिए अपने अपी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe भी कर दीजिए and again thanks for watching